Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे सत्रह जून से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि पिछले महीने पंद्रहवां शेख जायद बुक पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय मूल की महिला कौन बनी है? तो सही आंसर होगा आपका ताहिरा कुतुबुद्दीन। देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है, ध्यान रखिए इसको। ये जो शेख जायद पुरस्कार है जीतने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला बनी है पंद्रहवां शेख जायद। ठीक है, अब बात करते हैं देखिए यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, हाल ही में डगमारा जल विद्युत परियोजना के कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय जल विद्युत निगम जो एन एच पी सी है लिमिटेड है और किस राज्य के बीच में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो सही आंसर होगा आपका बिहार। देखिए यहाँ पर बिहार और जो एन एच पी सी है इन दोनों के बीच में ये डगमारा जल विद्युत परियोजना को बिहार में स्थापित करने के लिए ही ये समझौता किया गया है। ये एक सौ तीस पॉइंट एक मेगावाट की ये जल जो डगमारा जल विद्युत परियोजना है इसके लिए ये समझौता हुआ है एन एच पी सी और जो यहाँ पर बिहार की जो B S H P C है इन दोनों के बीच में समझौता किया गया है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा अगर डिटेल्स में बात करें तो इस परियोजना की लागत लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए बताई गई है। और ये जो डगमारा जल विद्युत परियोजना है ये कोसी नदी पर है, ये ज़रूर आपको ध्यान रखना है। बिहार में कोसी नदी पर इस डगमारा जल विद्युत परियोजना की मतलब की स्थापना की जा रही है, जिसकी क्षमता आपको ध्यान रखनी है एक सौ तीस पॉइंट एक मेगावाट। ठीक है, तो ये दो तीन पॉइंट है, एक तो इसको किस नदी पर बनाया गया है, एक इसकी क्षमता कितनी है और किस राज्य में इसको बनाया जा रहा है। ठीक है, तो ये तीन चार चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए अगला अपडेट देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य मंत्रिमंडल ने सिल्वर लाइन परियोजना को मंजूरी दी है, जिसके तहत एक semi high speed railway corridor का निर्माण किया जाना शामिल है? तो सही आंसर होगा केरल। केरल में देखिए इस सिल्वर लाइन परियोजना को मंजूरी दे दी गई है और हाल ही में देखिएगा इसका भूमि अधिग्रहण के लिए भी जो है इसको प्रस्ताव पारित कर दिया गया है। और ये जो परियोजना है जिसका नाम क्या है, सिल्वर लाइन परियोजना। ठीक है, ये तिरुवनंतपुरम और जो कासगोराड है इनके बीच में एक semi high speed rail corridor है। और यहाँ पर देखिएगा ये दो हज़ार चौबीस तक पूरा होने की इसकी उम्मीद है। लगभग छप्पन हज़ार करोड़ रुपए की जो है राशि से इसका निर्माण किया जा रहा है। तो ये इतना आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, चलिए यहाँ पर हमने केरल की बात की है, थोड़ा सा जान लीजिए केरल के बारे में भी। अभी वर्तमान में गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। और यहाँ की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और जो सी एम है वो है पी विजयन या फिर पिनरई विजयन यहाँ के सी एम है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला अपडेट देख लीजिएगा।
सतत विकास रिपोर्ट, इसको आप इंग्लिश में कह सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर देखिएगा, पहला ऑप्शन बोल रहा है कि फिनलैंड को इसमें पहला स्थान प्राप्त हुआ है, बिल्कुल सही है। दूसरा है भारत को इसमें एक सौ बीसवां स्थान मिला है, ये भी आपका सही है। तो आपके दोनों ऑप्शन सही हैं, आंसर होगा उपरोक्त दोनों सही है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ सतत विकास रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस की, ठीक है, जिसमें भारत एक सौ बीसवें नंबर पर रहा है और टॉप टेन कंट्रीज आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें फिनलैंड पहले स्थान पर है, फिर Sweden, Denmark, Germany, Belgium, Austria, Norway, France, Slovenia और एस्टोनिया, ये टॉप टेन कंट्रीज है। लेकिन यहाँ पे हमारे भारत का एक सौ बीसवां स्थान है, ये आप हमारे लिए जानना महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखिएगा। यहाँ पर हर साल संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस मनाया जाता है? तो ये सिक्सटीन जून को मनाया जाता है, इतना सा आपको ध्यान में रखना है। जो अंतर्राष्ट्रीय पारिवारिक प्रेषण दिवस है ये सोलह जून को मनाया जाता है। अगला अपडेट, वीवाटेक के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पर बात हो रही है वीवाटेक की, ठीक है। वीवाटेक के बारे में पहला ऑप्शन बोल रहा है कि यह यूरोप में सबसे बड़े डिजिटल और स्टार्टअप कार्यक्रमों में से एक है, जो दो हज़ार सोलह से हर साल रोम में आयोजित किया जाता है। पहला ऑप्शन आपका सही है। दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि जून दो हज़ार इक्कीस में आयोजित वीवाटेक के पांचवें संस्करण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्य भाषण दिया है, तो ये वाला ऑप्शन भी आपका सही है। तो यहाँ पर ये चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ इसका पांचवा संस्करण जो अभी संपन्न हुआ है, इसमें जो भारत की तरफ से मुख्य भाषण या फिर जो शामिल हुए इसमें वो कौन थे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, ठीक है। इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आपके दोनों ऑप्शन सही है, तो आंसर होगा आपका उपरोक्त दोनों सही है। चलिए अगला अपडेट देख लीजिएगा यहाँ पे फटाफट से। नेशनल जियोग्राफी सोसाइटी द्वारा निम्नलिखित में से किसे पृथ्वी के पांचवें महासागर के रूप में मान्यता दी गई है? तो सही आंसर होगा दक्षिणी महासागर। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा इसको, ठीक है। देखिए यहाँ पर हाल ही में आपको जैसा कि पता है हमारी धरती का जो पचहत्तर प्रतिशत जो हिस्सा है वो पानी में डूबा हुआ है और इसके अंदर सात महाद्वीप है और मुख्यतः चार महासागर यहाँ पर इसमें अभी प्रेजेंट है वर्तमान। लेकिन अभी यहाँ पर देखिएगा जो नेशनल जियोग्राफिक है, ठीक है, इसके मुताबिक अभी जो है महासागरों की संख्या चार नहीं बल्कि पाँच बताई गई है। और इसके मुताबिक जो है जो अंटार्कटिका है इसी के पास एक दक्षिणी महासागर जो है इसने भी अपना आप में अलग महासागर बना रखा है, ये अलग महासागर ये ऐसा यहाँ पर जो नेशनल जियोग्राफी है इसने कहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इसके अलावा देखिए आर्कटिक है भी, अंटार्कटिक, उसके अलावा हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, ये चार तो है ही, और एक ये पांचवा जो है ये दक्षिणी महासागर का, यहाँ पर इसको भी जो है दक्षिणी महासागर का रूप का दर्जा दिया गया है नेशनल जियोग्राफी के द्वारा। ठीक है, तो इस तरीके से पांच बताए गए हैं नेशनल जियोग्राफी के द्वारा। अगला अपडेट देखिएगा, जून दो हज़ार इक्कीस में किन पांच नए देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के दो हज़ार बाईस तेईस के कार्यकाल के लिए अस्थायी सदस्य चुना गया है? यहाँ पर बात हो रही है, देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, हाल ही में इसके पांच नए जो है अस्थायी सदस्य चुने गए हैं, जिसमें पहला है अल्बानिया, दूसरा नाम है ब्राजील, तीसरा है गैबान, घाना चौथा है और पांचवा है संयुक्त अरब अमीरात यू ए ई। ये पांच जो नए कंट्रीज हैं जिनको यहाँ पर अस्थायी सदस्य इसका चुन लिया गया है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का। ठीक है, चलिए अगला अपडेट देखिएगा, कितनी राशि का सालाना कारोबार कारोबार करने वाले ज्वेलर्स के लिए गोल्ड हॉलमार्किंग अनिवार्य कर दी गई है? यहाँ पर आपका सही आंसर होगा चालीस लाख या फिर इससे अधिक। देखिए यहाँ पर कोई भी जो ज्वेलर्स है, कोई भी जोरिया है, अगर वो जो वो उसका जो कारोबार है चालीस लाख या इससे ज़्यादा का टर्नओवर करता है वो एक साल में, तो उसका जो है जितने भी वो गोल्ड जो प्रोडक्ट बनाता है, जितने भी जो ज्वेलर्स बनाता है, उनके लिए जो है होलो मार्किंग नेसेसरी कर दी गई है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी। ठीक है, अगला अपडेट, जलगांव से कौन सा जी आई प्रमाणित उत्पाद हाल ही दुबई को निर्यात किया गया? हाल ही देखिएगा जलगांव से जो है एक जो जी आई प्रमाणित उत्पाद है इसकी पहली खेप दुबई को निर्यात की गई है और ये प्रोडक्ट केला। देखिए जलगांव महाराष्ट्र में है, कहाँ पर? महाराष्ट्र में स्थित है जलगांव, और जलगांव केला जो है इसको जी आई उत्पाद मिला हुआ है वहाँ के जलगांव नामक स्थान के लिए। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी पहली खेप हाल ही दुबई को निर्यात की गई है, तो आपको ध्यान रखना है। अगला अपडेट देखिएगा, किस संस्थान ने सी पी ए पी के विकल्प के रूप में जीवन वायु उपकरण विकसित किया है? तो आपका सही आंसर होगा आई I T रोपड़ के द्वारा। देखिए आई I T रोपड़ ने यहाँ पर एक जीवन वायु उपकरण विकसित किया है और ये किसका अल्टरनेटिव है? सी पी ए की सी पी ए पी का अल्टरनेटिव है, जिसको आप यहाँ पे देख रहे हैं। इस तरीके का ये उपकरण है, ठीक है, ये डिवाइस है। और यहाँ पर देखिएगा ये चीज़ यहाँ पर इम्पोर्टेंट इसलिए कि एक चीज़ तो पॉइंट यहाँ पे मेन जो है कि ये देश का पहला पावर फ्री सी पी ए पी उपकरण है जिसको जीवन वायु नाम दिया गया है। अब तक के जो सी पी ए पी जो डिवाइस थे वो पावर से चलते थे, ठीक है, उनको पावर की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन इसको पावर की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये पावर फ्री सी पी ए पी उपकरण है, देश का पहला इस तरीके का उपकरण है। ठीक है, दूसरा पॉइंट, इस उपकरण को अस्पतालों में ऑक्सीजन सिलेंडर और पाइपलाइन जैसी दोनों प्रकार के ऑक्सीजन उत्पादन इकाइयों के लिए अनुकूलित किया गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो उपकरण है इसको सी पी ए पी के विकल्प के रूप में इसको उपयोग किया जा रहा है। अगला अपडेट देखिएगा अपना, जो आज का क्विज है इसका आंसर लिखना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि बीते दिनों अर्जुन कल्याण भारत के कौन से नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर चुने गए थे, ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। जो भी करेक्ट आंसर आपको नीचे बताना है कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को आगे के ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोज प्राप्त करने के लिए। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।